नमश्कार शाथियों जागरती क्लासिस में आपका स्वागत है मैं बलवीर सिंग आज इलंत क्लास के इत्यास के बारे में हम लोग बात करेंगे पूर्ण में हम लोगों ने इलंत क्लास के पाठ एक को लेकर को चड़्चा की थी हम लोगों ने मनुश्य के विकास की यत्रा के बारे में बात की थी किस प्रकार से पाशान काल में धिरी धिरी उसमें परिवर्टन आते गए और अंत में हम लोगों ने संक्रामती काल या संक्रामती की अवस्ता के बारे में बात की थी बताय था आपको पिसली क्लास के अंदर संक्राम्ति यानि मिलन, दो समय का मिलन, उसमें कौन-कौन से दो समय, एक समय तो आया है पाशानकाल, और पाशानकाल का कौन सा समय, पाशानकाल का उत्तरपाशानकाल, इस उत्तरपाशणकाल के साथ उत्तरपाशणकाल में हम बात करें, तो अंत में आरा है उसका नाम है इदर जो आरा उसका नाम है धातू यू या धातू का काल यानि पत्थर का परिचे प्राप्त हुआ पत्थर से उसने ओजार बनाने शूकिये अब उसको जानकरी किसकी हो जाएगी धात्वों की जानकरी हो जाएगी तो ये जो मिलन का काल था इस मिलन के काल में धीरे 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 उस मनुश्य ने पहले देखो यहाँ पूरा का बर्फ से ढखावा था जल्वायू परिवर्तन और जल्वायू परिवर्तन से धीरे-धीरे ये बर्फ पिगलने लगी बर्फ के पिगलने से वनस्पती उगी वनस्पतियों के उगने से धीरे-धीरे जंगल आये जंगल आये तो जो बड़े-बड़े पशु थे वो बड़े- हिम यूग का काल है आप लोग देखते हो कई वार आप लोग ने ऐसे टीवी के में नाट या फिल्म देखी होगी डाइनासूर के बारे में जुरासिक पार्क पूरी की पूरी डाइनासूर से संबंदित बने गई है तो ऐसे विशाल काई जानवर पहले इस धरती पर रहा करत से थे धीरे धीरे वो जानवर विलुप्त हुए उनकी जगह पर कुछ और जानवर आए और हैंकर के में हिमयू की समाप्ती के बाद सबसे पहले मानमने कुत्ते को अपना पालतु पषू बना लिया इस कुत्ते को मनुष्य ने पालतु पशु बनाया ये पालतु पशु बनने के बाद में जो कुत्ता था ये कुत्ता उसकी शिकार में शायता करता था मैंने आप लोगों को बताया था जब पाशान काल के बारे में बात हुई थी तो पाशान काल के बाद धीरे-धीरे ओजारों में परिवर्तन आता गया पूरा पाशान काल उस पूरा पाशान काल में बड़े बड़े पत्थर के ओजार जो चट्टानों से स्वता तूटकर बने थे मद्धि पाशान काल थोड़े आकार में परिवर्तन लेकिन थे खुर्द रे फिर नव पाशान काल और नव पाशान काल में जो ओजार बनेंगे वो ओजार बनेंगे बिल्कुल छोटे छोटे तो नव पाशान काल में नव पाशान काल में पत्थर के जो ओजार थे वो पत्थर के ओजारों का आकार कैसा हो गया तो इनका आकार हो गया छोटा और छोटा आकार होने की वज़े से इनको का गया लगुश्म इनको क्या का गया इनको का गया लगुश्म कैसे आकार के पत्थर बन गये कैसे आकार के पत्थर के ओजार बन गये तो छोटे आकार में पत्थर के ओजार बनने का कारिय प्रारंब अब मध्य पाशान काल में अब मध्य पाशान काल की अगर बात करें तो इस मध्य पाशान काल में कौन सा समय रहा ये हिम्युक का समय रहा बर्फ से धकी भी थी अब बर्फ से धकावा था तो उस समय मनुश्य ने एक गाड़ी बने इसका नाम था स्लेजर गाड़ी और ये कै कैसी थी ये थी बिना पहियों की बिना चक्को की उसने गाड़ी बनाई और बर्फ पर अपने जो पालतू पशु थे कुट्टे उन कुट्टों द्वारा उस गाड़ी को खिचवा था और वस्तु को और स्वयम को एक इससान से दूसरी इससान से आने जाने में थोड़ी तो भोजन इखटा करते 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 वो अनाज का उत्पादन करने लगा, ऐसा ही निक एक ही दिन में मनुश्या ने अनाज का उत्पादन प्रारंब कर दिया, तो यह जो क्रशी का आरंब है, यह क्रशी का आरंब किस प्रकार से हुआ, सबसे पहले तो वो किस पे निर्भर है, और तीसे नमबर पे फिर वो क्या सीग्या, फिर वो सीग्या क्रशी, धीरे धीरे उसने वनस्पतियों को इखटा करना प्रारंब किया, और जब वनस्पति को इखटा करना प्रारंब किया, तो उसने धीरे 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 करके क्रशी का कारिया सुरू किया, सबसे पहले तो उसको ये जो चारो तरफ वनस्पति उगी भी देखता था तो ये सोस्दा था ये स्वता उगती है कोई भी मानना वो इस वनस्पति को उगा नहीं सकता मनुष्य की कल्पना से परे था उसका मानना था कि ये जो वनस्पतियां है वो कैसी है ये प्राकर्तिक शक्तियों के द्वारा उगई गई है कोई भी मनुष्य इनको उगाने में सक्षमा नहीं हो सकता है लेकिन कालंतर में धीरे धीरे उसको समझ में आने लगा कि वो भी अन उगा सकता है उसे ये भरोसा हुआ कि मानव भी अनप्राप्त कर सकता है फिर मानव ने भोजन प्राप्त करने के लिए अनप्राप्त करने के लिए एक विश्वश्शनी तरीका निकाला और वो विश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश् इस सेत्र में सबसे पहले ये क्रशी का कारिय आरंब हुआ इरान में दो नदियां कौन सी नदियां दजला और फरात दजला और फरात नदियों के मध्य में अर्ध धनुशाकार देखो यह तो वब पूर्ण धनुश इस प्रकार का एक उल्टा कटोरे के आकार में यह जो शेत्र था इस प्रकार का अर्ध धनुशाकार शेत्र और इस आधे धनुश के आकार वाले शेत्र में सबसे पहले ये क्रशी का कार्य आरंब हुआ जब मनुष्ये ने क्रशी का कार्य सीख लिया तो क्रशी सीखने के बाद उसने क्या किया क्रशी सीखने के सासत ने उसने पशुपालन का कार्य भी आरंब कर दिया ये क्रशी और पशुपालन का जो कार्य था ये दौनों ही कारिय किस काल में प्रारम होंगे तो बताया गया ये दौनों ही कारिय मनुष्य के द्वारा नव पाशान काल में नव पाशान काल में मनुष्य ने खेती करने भी प्रारम कर दी और खेती के सासत में उसने पशुपालन का कारिय भी प्रारम कर दिया अब जब उसने क्रशी का कारे प्रारम किया देखो इन सारी की सारी चीजों को एक घटनाओं को आपस में एक दूसरे के साथ में जोड़ कर देखना कैसे जोड़ कर देखें सबसे पहले क्या करेगा शिकार सिकार के बाद में क्या करेगा जंगलों से वन फल फूल जो भी मिल उनको इखटा करेगा, पहले यही सोच रहा है कि जंगलों के अंदर यह जो कुछ भी है, इनको मनुष्य उगा नहीं सकता, यह स्वता उगते हैं, लेकिन धीरे धीरे उसके समझ में आ जाएगी इस बात को, कि मनुष्य भी इन वनस्पतियों का उत्पादन कर सकता है, और करेगा, क्रशी के साथ बच्चों जब पशुपालन का कारिय प्रारम हो जाएगा, तो मैंने आपको बताया था, कोई भी खेतियों, उस खेती में फसल को उगाने में, और फिर पकने में, लगता है कुछ समय, कितना समय, कम से कम, तीन-चार मेने तो समय लगेगा, तीन-चार मेने के अंदर फसल उक्कर तयार होगी, अगर वो आदी मानव या प्राचीन काल का मनुश्य बीज डाल कर वो जैसे घुमता था एक इससान से दूसरी इससान पर, उसी तरह घुमना शुरूर करे, तो इस फसल की सुरक्षा कौ करेगा, इस फसल की देखरे कौन करेगा, तो उस मानव के लिए ये अनिवारी हो गया, जब तक ये फसल पकर तयार ना हो, तब तक उसको एक इससान पर रहना होगा, तो एक इससान पर रहना होगा, तो क्रसी कारे सीखने से हो रहा है इन बस्तियों का विकास, और जब वो म प्रारंब हो जाएगी, मानव ने क्रशी के अविश्कार को पुरा अपना लिया, और जब क्रशी के अविश्कार को अपनाया, तो क्रशी को अपना ने से ही कौन सा काल प्रारंब हो गया, वहीं से नव पाशान काल प्रारंब होता है, और नव पाशान काल को क्या का जाता है, नव पाशान काल में, मनुश्य ने क्रशी प्रारम की और क्रशी के प्रारम करने के साथ में उसने बस्तियों का निर्मान किया, बस्तियों का निर्मान करने से क्या मतलब है? वो एक इस्तान पर रहने लग गया और एक इस्तान पर रहने का कारण अभी मैंने आपको बताया था, एक इस्तान पर रहने का कारण क्या था? क्योंकि फसल को पकने में क्या हो रहा है? समय लग रहा है और फसल को पकने में जितना समय लगेगा तब तक उस मनुष्य को उसी इस्तान पर रहना होगा तो यह जो समय था पूरा का पूरा इसको क्या का गया इसको का गया नव पाशान का लिन क्रामती क्रामती का अर्थ मैं आपको पूर में भी बताय था क्रामती का अर्थ क्या होगा क्रामती का अर्थ होगा परिवर्तन तो इस घटना को क्या का गया इस घटना को का गया है नव पाशान का लिन नव पाशान कालिन क्राम्ति किन-किन बातों को नव पाशान कालिन क्राम्ति में रखा जाएगा क्रसी और बस्तियां जब उसने खेती करना प्रारम की और समू में एक स्तान पर रहना प्रारम्ब कर दिया एक स्तान पर उसने रहना सीख लिया मानो को लगा कि शिरफ और सिरफ बीज को बने से फसल उगने वाली नहीं है बीज को बने के साथ में उसकी सिचाई करनी होगी निरई गुड़ई का काम उसमें करना होगा निरई गुड़ई की कारे के साथ साथ अन्नी जो दूसरे जानवर होंगे उन दूसरे जानवरों से भी उस फसल को बचा कर रखना होगा तो उसने एक इस्तान पर रहना प्रारंब किया जब एक इस्तान पर रहना प्रारम करेगा, तो किसका निर्माण होगा? तो वहाँ पर बस्तियों का निर्माण होगा. तो यहाँ नव पाशान काल में मानव द्वारा किया जा रहा है बस्तियों का निर्माण. अब यहाँ मनश्य ने बस्तियों का निर्माण किया, तो उसके जो घर होगे, वो प्रारमभिक, घर कैसे होगे? देखो पहले तो वो चट्टानों में रहता था, घर बनाने की आवशक्ता नहीं थी. लेकिन अब चट्टानों में तो खेती होगी नहीं, खेती करने के लिए नदी के किनारे आना होगा, और नदी के किनारे घर के रुप में वो बनाएगा गासफूस की जोपडियां. और उन गासफूस की जोपडियों में वो रहना प्रारंबा कर देगा, गासफूस के चपर और लकडी के खंबो पर उसके घर बने होते थे, अकसर ये जो घर थे, ये कहां बनाय जाते थे, ये बनाय जाते थे अपने खेत के नस्दिक, जहां उसका खेत होता था, बिलकुल नस्दिक ही ये घासफूस की जोपडियों के द्वारा घर बना लिये जाते थे, धीरे धीरे ये बस्तियां बड़ी होती गई, इन बस्तियों के आकार में बड़ोत्री होने से आकार बढ़ने से बन गए गाउं, और इन गाउं के आकार बढ़ने से बन गए नगर समझो इस बात को सबसे पहले क्या बनी सबसे पहले बनी है ये बस्तियां यह बढ़ी या इनका आकार इनका बढ़ा और इनके आकार के बढ़ने से क्या ben गए गाउं, फिर गाउं से क्या बन गए, गाउं से बन गए नगर, कैसे नगर बन गए, फिर बन गए है आरक्षित नगर, जहां पर जो लोग रह रहे हैं, उन्ही लोगों का वहां पर निवास माना जाएगा, धीरे धीरे मनुष्य ने अपने जीवन को बना लिया था वैवसतित, और मनुष्य का जो वैवसतित जीवन हुआ, तो मनुष्य ने अपने जीवन को कर लिया है संगठित, एक साथ मिलकर संगठित रूप से पहले तो बिखरा रह रहा है, लेकिन अब उसने अपने एक रूप उप में ढालकर संगटित जीवन जीना प्रारंब कर देगा अब यहां हम बात करेंगे मिश्रित क्रशी की मिश्रित क्रशी क्या होगी देखो जब उसने खेती करना सीख लिया तो यहां मिश्रित क्रशी किसे का जाएगा क्रशी के साथ साथ और कौन सा कार्य किया जाए क्रश वो जो प्रारंबिक माननों था वो पशुपालन किन कारणों को लेकर करता था वो पशुपालन करता था दूद कि दही को लेकर और कि मास की प्राप्ति हेतू दूद प्राप्त करने है तू और मास प्राप्त करने है तू उसने कौन सा कार्य प्रारम किया पशुपालन का कार्य प्रारम कर दिया अब पशुपालन का कार्य प्रारम हुआ प्रारम में सुरू सुरू में मनिश्य जो भी जानवर दिखता मिलता उसको मार कर भोजन के अभी तक वो इन पश्वों को माल ढोलने के लिए संचार के यातायात के रूप में अभी कहीं एक जगा से दूसरी इस जगा पर लजाना प्रारंब भ्ष्ष न ही वा धीरे धीरे उस नश्य को लगने लगा कि मैंने ये जो फसल उगाई है मैं इस फसल को उगाने ज mest essay कोड़ी और किहिती होगी तब तक तो उसको अनाज आसानी से प्राप्त हो रहा है लेकिन जब मानले आज़ए क्रशी का कार यह नहीं होगा तो प्रशी का कार्य हमारे यहां पर भी हमारे यहां अभी मान लिया जाए हमारे बरसाथ अच्छी हुई और बरसाथ अच्छी होने की वज़े से खुब अच्छा अनाज हुआ क्या करें उस खुब अनाज का एक दिन में खाके पूरा कर ले यह जितना खाना पेट भर ले बाकी गौले को सब्कों वैस्त कर दें उसको बार नई हमापी जो अनाज ए उस अनाज को क्या करते हूं उस अनाज को हम रखते हैं शुरक्षित तो ऐसे ही ओinea वह मानु था उसने जिस समय क्रशिकार्य नहीं होगा उस समय अपने जीवन को चलाने के लिए अनाज को सुरक्षित रखना प्रारंब कर दिया अनाज सुरक्षित रखा जब तक अगली फसल ना आए और अगली फसल ना आए तब तक इसी अनाज से काम चलाना है और साथ साथ अनाज को अगली बार उगाने के लिए भी बीज के रूप में अगर देखो सा अनाज खाके नस्ट करेगा, तो फिर अगली बार वो खेती किसे करेगा, तो मनुष्य ने अगली बार फसल उगाने के लिए अनाज को सुरक्षित रखा, एक बात तो ये, और दूसरी बात, जब क्रशी कार्य ना हो, तो उस समय जीवन कैसे व्यतित हो, उस समय के जीवन को व बचाय रखने की भी कई सारी लक्षन प्राप्त होते हैं, इस नव पाशान काल के अंदर, नव पाशान काल के अंदर हमें जो बस्तियां प्राप्त हुई है, उन बस्तियों से हमें, मिल रहे हैं अनाज के पात्र, अनाज रखने के बरतन, अनाज रखने के बड़े-बड़े पात्र, आप लोगों ने देखा होगा, अगर हमें गाउं में किसी के घर में अनाज रखने के बड़े-बड़े कोठार दिखते हैं, तो अनाज रखने के बड़े-बड़े कोठार दिखता है इस बात का क्या अभी प्राईवा कि इनके घर में जो अनाज हुआ है, उस अनाज को सुरक्षित रखने के लिए गरोग किया रेने से रहा, कोठार के अंदर रखा किसको जाएगा, अनाज कोई रखा जाएगा, तो ऐसे भंदार ग्रे घरों के अंदर बने होते ते तो पाशान काल के अंदर भी जो बस्तियां थी, वहाँ पर भी जो घर बने वे थे, उन घरों से भी हमको अनाज रखने के पात्र प्राप्तब हो रहे हैं। क्या मतलम निकालेंगे इन अनाज रखने के पात्रों को देकर इस बात का अर्थ निकल रहा है कि वो जो प्राष्ण कालीन मानों था उस नव पाष्ण कालीन मनुषिया ने अनाज को सुरुक्षित रखने के लिए और क्यों अनाज को सुरुक्षित रखा जा रहा है उसका जो वो बीज के रूप में उगाने कंव में ले सके तो वो अनाजक्र को शुरक्षित रख रहा है और साथी साथ अब उसने पश्वों को अपना मित्र बना लिया क्रस्ची के साथ साथ में उसने पश्वी प्रा 대का कार्य भी प्र्याःंब कर कर दिया पषु पहले तो पषु के साथ में उसकी सब्तुरता है पषु देखता देखकर उसको मार कर खा जाता लेकिन उसे लगा अगर इसी तरह में फश्वों को मार कर खाता रहा तो मुझे आगे के लिए फब उप्योगी थे, मास के अलावा भी उसको दूद की और अन्य प्रदार्तों की आवशक्ता उन पस्वों से प्राप्त हो जाती थी, मान लिया जाए कि अगर इसी प्रकार से पस्वों को मारता रहा, तो ना तो उसको ये आवशक्ता दूद दई की आवशक्ता मिल पूरी हो पा इन पस्वों के शात्मित्रता करके क्रसी के साथ साथ पशुपालन का कार्य भी प्रारंब कर दिया अब क्रसी के साथ साथ में जो पशुपालन का कार्य प्रारंब हुआ तो उससे धीरे-धीरे उसकी अर्थववस्ता में सुधार होता गया धीरे-धीरे अर्थववस्ता मादापस्वों की संख्या बढ़ी और संख्या बढ़ने से दूद्धव उसके पास में प्राप्ट हुए। अब जिस मनुश्य के पास में जो वस्तु जादा होगी तो वो क्या करेगा उस वस्तु की अदला बदली करणी प्रारंब करेगा। तो धीरे धीरे उस मानव में विनिमें और इस विनिमें प्रणाली का भी विकास हुआ विनिमें प्रणाली की अगर हम बात करें तो ये जो विनिमें होगा ये इसको हम कहें व्यापार तो प्रारंभिक जो व्यापार होगा वो प्रारंभिक व्यापार कैसा होगा प्रारंभि पुष्या ने वस्तु के बदले में वस्तु की अदला बदली करनी प्रारंब कर दी, माल लिया जाए किसी के पास पशु संख्या बढ़ने से दूद-दई ज्यादा हो गए, तो ऐसे में वो क्या करेगा? अगर अनाज नहीं है, तो दूद-दई को देकर बदले में अनाज की प्राप्ति कर लेगा, इसी पाशान काल में उस मानव ने एक और कारी किया है, और नव पाशान काल में, और कौन सा कारी किया? इस नव पाशान काल में उस मनुष्य ने बना लिये चिकने पत्थर के ओजार, चिकने पत्थर के ओजार, याद करो पूरा पाशान काल की बातों क हम लोग उने पढ़ा था पूरा पाशानकाल के अंदर, पूरा पाशानकाल में उस मनुष्य ने जो पत्थर के ओजार थे, वो प्राकर्तिक रूप से जो चट्टानों से तूट फूट कर आ रहे हैं, उनको उसी रूप में उप्योग में ले रहा है, वो खुर्दरे थे, वो मर्जी का आकार देकर उनको घिसकर चिकना बनाकर उप्योग में लेना प्रारंब कर दिया, उसने चिकने बनाए, उसका उपर सिर्वाला भाग होता था, उन पत्थर के ओजार का उपरी भाग या सिर्वाला भाग, इस सिर्वाले भाग के उपर वो अलग अलग प्रकार की नकाशी का कारे भी करने प्रारंब हो गयते उनको पूरी तरह से गड़ा जाता था उसको पूरी तरह से सिर्वाले भाग यानि उपरी भाग को पूरी तरह से गड़ा जाता था और उपरी भाग को गड़ कर वो मनुष्य अपने जीवन के अंदर उन पत्थर के ओजारों का उ कुलाडी प्रयारम में जो बनाई थी वो कुलाडी भी उस पाशान कालिन मानौस ने पत्थर की ही बनाई थी लकडी का कोई एक भाग उस लकडी के भाग को इस प्रकार से वो काड़ता था और इस प्रकार से काड़ कर ये जो बीच वाला भाग होता था इसमें कोई पत्थर का नुकिला भाग उसके द्वारा फसादिया जाता था, ये पूरा का पूरा नुकिला और चिकना भागवा करता था, और इस नुकिले भाग से, फिर वो आसनी से, हाथ से लेकर अगर किसी चीज को वो काटना चारेगा, तो मन माना आकार उसको दे नहीं पाएगा, धीरे धीरे लकडी को काटने के लिए, उसने इसी नव पाशाण काल के अंदर बना ली है, कुलाडी, और कुलाडी के माध्यम से, वो उस लकडी को काट कर अपने घर बनाने के लिए, या इधन के रूप में, या और किसी काम के रूप में उस लकडी को लेने लग गया था, जब उसने क कुलाडी का अविश्कार किया और कुलाडी के अविश्कार करने से एक और नया कार्य उस पाश्ण कालिन मानों के सामने आ गया और वो काम था बड़ाई गिरी का धीरे धीरे उसने बड़ाई गिरी का कार्य प्रारम किया ये बड़ाई गिरी क्या होगी हम बात करें लकडी के समान बनाने वाले जो भी लकड़ी के समान बनाने वाले लकड़ी की वस्तु बनाने वाला जो वैक्ती होगा उसको कहा जाएगा बढ़ाई और बढ़ाई जो होगा उस बढ़ाई की कारी को कहा जाएगा बढ़ाई गिरी दीरे दीरे बढ़ाई कारी का काम प्रारंब वा उसी मानों ने एक और अविश्कार किया सुई का कपास से तो जानकारे उसको प्राप्त हुई गई थी और कपास की जानकारे होने से उसने वस्त्र बनाने प्रारंब कर दिये थे कपास को काता कात कर बुनता और बुनने के बाद में वस्त्र बनाता लेकिन अब भी तक उसको शिले का कार्य भी आ चुका था हम बात करें पाशानकाल की तो इसी नव पाशानकाल के अंदर उसने शिकार करने के लिए एक और हत्यार बनाया इसको कहा जाता था गुलेल गुलेल का निर्मान किया किस तरह से था मृत जानवरों की हडियों के बीच में मृत जानवरों की हडियों के बीच में किसी चीज को फसा कर दूर बैठे व्यक्ति के या दूर बैठे शिकार के उपर फैक कर वो आसानी से शिकार कर पाए इसलिए उसके द्वारा बनाया जा रहा है ये गुलेल, गुलेल बनाने के साथ इससाथ उसके द्वारा बनाया जा रही है, एक काटेदार बर्ची, इसी नवपाशान काल के अंदर है, तो नवपाशान काल का जो समय था, वो संक्रामती का मिलन का समय था, दो समय मिल रहे हैं, क्या-क्या परिवर्तन हुए? सबसे पहले हम लोगों ने बात की थी उस मनुश्य ने क्रशी का कारिय सीख लिया, क्रशी सीखने से उसने बस्तियों का निर्माण कर लिया, जब यहां बस्तियां बसी और क्रशी कारिय आया, तो क्रशी के साथ साथ ने उसने और कौन सा कारिय प्रारंब कर दिया इस पशुपालन का कारिय भी प्रारंब कर दिया इनी बस्तियों से कालंतर में किसका निर्माण हो गया बड़े-बड़े नगरों का निर्माण हुआ फिर इसी नव पाशानकाल में उस नव पाशानकाल इन मानव ने धीरे-धीरे यहां पर विनी में या व विनिमे और व्यापार के साथ साथ इस नवपाशान कालिन मानव ने शिकार करने के लिए कुछ नए हत्यार बना लिये हैं, कौन-कौन से नए हत्यार बना लिये हैं, उसके द्वारा कुलाडी बना लिये हैं, कुलाडी के साथ साथ में हम लोगों ने बात की थी, उसके द्वा सा साधन था वो साधन था ये बड़ाई गिरिकां फिर हम बात करें नव पाशानकाल में तो इस ही नव पाशानकाल के अंदर उस मनुष्ये ने बना लिए थेwater मिटी के बर्तन किस प्रकार से मिट्टी के बर्तन बनाये थे प्रारम में घास फूस की टोकरी बना रहा है और प्रारम में उसके द्वारा जो घास फूस की टोकरी बनाई जा रही है उसमें केवल और केवल अनाज को रखा जा सकता था उसमें द्रवी प्रदार्त को नहीं रखा जा सकता था मिट्टी की एक परत चड़ा दी या मिट्टी का कर दिया उसके उपर लेप अब मिट्टी का लेप तो कर दिया लेकिन जादा समय तक उस बरतन में द्रव्य प्रदास सुरक्षित नहीं रह पाता था कुछ समय तो रह गया लेकिन धीरे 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 उस द्रव्य का उसम बनाने प्रारंब किये, आम मिट्टी के कुंडली बना बना कर जब वो बरतन बनाएगा, तो उसमें कौन-कौन सी चीज उसके द्वरा मिले जाती थी, उसमें मिले जाती थी, मिट्टी, मिट्टी के साथ ने वो मिला था था, PC हुई, CP, CP के बारे में हमने इसे पूर्व की क्लास में भी बात की थी, क्या होगा CP, एक समुंद्री जीव, और उस समुंद्री जीव के उपर वाला जो कवच होता था, उस उपर वाले कवच को पीस कर, इस मिट्टी, CP और CP के साथ ने कुछ वो इस्तमाल कर रहा है, घास, फोस, इनस दिया है, बंद, अब मिट्टी और PCV, CP से बरतन बना रहा था, बरतन कुछ समय जादा चलने लगे, लेकिन अभी ये जो बरतन बने, ये भी पूर्ण रूप से मिट्टी के बरतन, जैसा वो चाहता था वैसे बरतन, उसको प्राप्त नहीं हुए, तो ऐसी इस्तति में, मिट्टी के बरतन बनाने भी सीख लिया, तब आग में इन बरतनों को पकाने का कार्य प्रारंब कर दिया, एक साथ मिट्टी के बरतन रखता, उन सारे के सारे बरतनों को आग के अंदर रखकर उसने पकाने का कार्य प्रारंब किया, अब जब आग में उसके बरतन पक जाते थे तो मिट्टी के बर्तन पूरी तरह से सक्त हो जाते थे मजबूत हो जाते थे अब उन बर्तनों पर पानी का कोई असर नहीं होता था और जब इन बर्तनों पर पानी का कोई असर नहीं होगा तो ये बर्तन लंबे समय तक चलने वाले हो जाएंगे ऐसे करते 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 म मन मान ने आकार के अलग अलग प्रकार के मिझ्टी के बर्तन बनाने प्रारम्ब कर दिये मिट्टी के बर्दन बनाने के साथ ही साथ उस प्राचीन कालिन माननों को पाशान कालिन माननों को कातने और बुनने का भी ज्ञान आ गया अभी आप लोगों को मैंने का था नव पाशान काल के अंदर एक चीज बने गई है और नव पाशान काल के अंदर कौन सी चीज बने गई थी? नव पाशान काल के अंदर बने गई थी सुई सुई का उप्योग वस्त्र सीलने के लिए किया जाएगा अब वस्त्र होंगे तो वस्त्रों को सीला जाएगा कपास की जानकरी नहीं तो वस्त्र सीलेगा किस से प्रारंबिक मानव निर्वस्त्र गुमा करता था लेकिन धीरे धीरे उसने मर्त जानवरों की खाल को पेड़ पोदे की चाल और पत्तों को अपने सरीर पर वस्त्रों के रूप में ढखना प्रारंब किया लेकिन जब सिंदू सरस्वती सभ्यता में सिंदू सरस्वती सभ्यता में सबसे पहले अगर आपसे पूछ लिया जाए इस कपास का उत्पादन कहां हुआ तो कपास का उत्पादन हुआ है सिंदू सरस्वती सभ्यता ने पूरे विश्व को अगर कपास कहीं से गया है या मिला है तो वो गया है सिंदु सर्श्वती सब्यता ही कपास की देने में यहां कपास का उत्पद दूनवा लगभग आज से 5000 इसा पूर्व यहाज से अगर हम बात करें तो आज से बात करेंगे आज से 7000 साल पहले आज से 7000 साल पहले उस मनुश्य ने कपास का उत्पदन प्रारंब कर दिया था अब कपास उत्पदित हुआ, धीरे धीरे उस कपास को कातना और बुनना देखो दो प्रकिरिया होती है, कातना अलग और बुनना अलग कातने में किसको सामिल रखा जाएगा कातने में रखा जाएगा धागा बनाना हम लोगों ने इससे पहली क्लास में बात किती उसने पईये का विश्कार किया सबसे पहले पईये का उपयोग कहा किया गया मिट्टी के बर्तन बनाने में लेकिन अब उसी पईये को ये कात कर धागा बनाने के लिए चर्खे के रूप में उप्योग में लेगा और फिर उसी धागे से वो कपड़ा बनाने का कारिया करेगा धीरे धीरे उस मनुश्य ने कपड़ा बनाना प्रारम किया पईये का अविश्कार हुआ, कातने के लिए तकली और तकुआ, तकली व तकुआ, इन तकली और तकुआ के मध्यम से वो एक ऐसी पैचिदा मशीट मनाने में कामियाब रहा, जिसके द्वारा वो बुनने का कारिया कर सकता था, देखो कता ही का काम तो किसके द्वारा हो जाए एक तो लंवत और एक शैतिज तो जो लंवत धागा चलेगा उसको तो कहा जाएगा ताना और जो शैतिज धागा चलेगा उसको कहा जाएगा बाना तो यह जो लंवत और शैतिज धागा चल रहा है यह इन तकली और तंको के माद्यम से एक इस प्रकार से धागा और एक इस प उसके जीवन में और परिवर्तन आता गया, उसका जो समुदाइक जीवन था, उसका समुदाइक जीवन में उसने सुधार करना प्रारंब किया, केवल और केवल वो कारे नहीं करेगा, अब कारे के आउकास में, जब भी उसको समय मिलेगा, अब समय के अंदर उसको चाहिए मन Manoranjan, देखो, अगर किसी मनश्य के पास में, ज्यादा-ज्यादा कारे कारे करे हर समय कारे कारे कड़ रहे और कारे करने दुसके पास में कुछ आई हो, आई के बाद अब उसके दिमाग के अंदर आगेगी, अब उसके दिमाग के अंदर बात आएगे, कुछ ना कुछ ऐसा किया जाए, जिससे सरीर को और मस्तिक्ष को कुछ आराम दिया जा सके, सरीर और मस्तिक्ष को आराम देने के लिए क्या किया जाए, कुछ ऐसा किया जाए, जिससे मनुरंजन हो, तो अपने मन का रंजन करने के लिए उसने कुछ नयने कार्य करने प्रारंब किये अब अपने मनोरंजन के लिए उसने और कौन-कौन से कार्य किये ये पढ़ेंगे जब हम अगली बार next class लेंगे तब